अस्सलाम वालेकुम नाजरीन जी मैं हूं आपकी होस्ट Rida Ahmed और आपके लिए लाई हूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग शो जिसका नाम है इंटरनेशनल इंफॉर्मेशन डेस्क। जिन नाजरीन ने अभी अभी हमें ज्वाइन किया है उनको बताती चलूँ कि इस शो में हम मुख्तलिफ़ ममालिक की इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करेंगे और लास्ट एपिसोड में हम सऊदी अरब से रिलेटेड इंटरेस्टिंग चीज़ें आपसे शेयर कर रहे थे, आज उसी को इस प्रोग्राम में कंटिन्यू करेंगे। मेरे साथ मेरे गेस्ट हैं जिनका नाम है आरजे इमरान खान। तो शो का आगाज़ करते हैं। जी इमरान साहब, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपके?
अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताइए कैसे हैं, खैरियत से हैं?
जी अल्लाह का शुक्र।
लास्ट प्रोग्राम में हम सऊदी अरब से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें डिस्कस कर रहे थे और जहाँ पे हमारा प्रोग्राम एंड हुआ था हम वहाँ के लजीज खानों की बात कर रहे थे।
जी हाँ बिल्कुल, हमने सऊदी अरब के बारे में बात की, हमने मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में बात की और खाने के बारे में किया जिसके ऊपर बहुत अच्छा फीडबैक आया है।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म
और मैं ये बताता चलूँ जो एक बड़ी अच्छी बात है, आ, हम खाने के बारे में भी बात करेंगे, उसके अलावा आज के प्रोग्राम में हम और चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि वो लोग जो नए हैं, जो सऊदी अरब जाना चाहते हैं, उनको ये पता हो कि वहाँ पे क्या अलाउ है, क्या नहीं अलाउ।
बिल्कुल। हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो खैर हम मैं जैसे खाने का मैंने आपसे ज़िक्र किया था, जी बिल्कुल, तो वहाँ पे खाने का मैंने आपको बताया था कि कंपेयर टू अदर कंट्रीज़ वहाँ पे खाना जो है वो सस्ता है जी, और अकोमोडेशन सस्ती है, ट्रांसपोर्टेशन सस्ती है।
उसी को कंटिन्यू करते हैं वहीं से। जी सस्ता है बिल्कुल। अकोमोडेशन आपने बताया था सस्ता है। हम्म बिल्कुल।
तो जो भी यहाँ से वहाँ पे जाता है नौकरी के लिए, ये सऊदी अरब के लिए कहा जाता है कि वहाँ पे आप अच्छी सेविंग्स कर सकते हैं।
हम्म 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 मेन मसाइल ही यही होते हैं लोगों को जो यहाँ से जाते हैं।
बिल्कुल, बहुत सी ऐसी गल्फ़ कंट्रीज़ हैं जहाँ पे आप जाते हैं जहाँ पे अकोमोडेशन महंगी, आपका सारा आधे से ज़्यादा पैसा उसमें लग जाता है, स्पेंड कर रहे होते हैं जी।
बिल्कुल। हम्म हम्म जो आप अर्न कर रहे होते हो आप उतना ही वहाँ पे आपके एक्सपें एक्सपेंसेस हो जाते हैं। बिल्कुल सेव नहीं कर पाते,
आप दस साल रहने के बाद भी अगर वैसे ही हैं ज़ीरो तो फ़ायदा नहीं।
तो कोई फ़ायदा नहीं है आप परदेस में रहने का।
बिल्कुल, उससे अच्छा हमारा अपना मुल्क है जो जहाँ पे आप अपने अपनों के साथ तो हैं, सबसे बड़ी चीज़।
हम्म अपनों के साथ तो हैं। बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा एक बात रिदा मैं आपको बताता चलूँ, क्योंकि मैं मैं तकरीबन अपनी सारी ज़िंदगी बाहर ही गुजार कर आया हूँ।
हम्म हम्म
जब आप बाहर होते हैं तो यकीन जानिएगा पाकिस्तान से जो मोहब्बत है ना वो दुगनी तिगनी हो जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
हम्म
और मुझे याद पड़ता है कि जब हम लोग पाकिस्तान आया करते थे तो पाकिस्तान में आने के बाद, चाहे मैं सऊदी अरब में छब्बीस साल रहा हूँ, लेकिन यकीन जानिएगा पाकिस्तान में एंटर होते ही जहाज़ से उतरती जो एक सांस आज़ादी की होती थी ना अपने मुल्क की, जी बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म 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 अपने मुल्क की, जिससे आप अपने घर आकर एक सुकून आपको मिलता है वो किसी और के घर नहीं मिलता।
मैं हमेशा ये कहता था कि बाहर कोशिश कीजिए हत्तल इम्कान बाहर ना जाना पड़े।
हम्म हम्म
अगर आपके इतने वसाइल यहाँ पे हैं, हमारी मिट्टी जो है वो सोना है, यकीन जानिएगा यहाँ पे वो सारे मवाक़े हैं।
हम्म हम्म
लेकिन बहुत से लोग होते हैं जिनको ये क्रेज़ होता है कि नहीं हमें बाहर ही जाना है, तो खैर उनको तो आप रोक नहीं सकते, लेकिन हमारा मुल्क जो है वो आ, सोना है, मिट्टी सोना है, यहाँ पे आपको वो सब कुछ मिलेगा। सिर्फ फ़र्क ये है फाइनेंशियली।
फाइनेंशियली स्टेबल करने के लिए।
दूसरी बात जिस टॉपिक पे मैं आ रहा हूँ मैं आपको बताऊँ, मैंने बहुत देखा है कि हम लोग यहाँ पे इमिग्रेशन की लाइन में खड़े हैं और हम लोग बाहर इमिग्रेशन लाइन में खड़े हैं तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
बिल्कुल आपको हम्म हम्म हम्म।
आपको एक मैं अपना वाक़या बताऊं कि जब मैं आ रहा था, इंटरनेशनल फ़्लाइट थी मेरी, वहाँ पे गल्फ़ कंट्री थी, इमिग्रेशन पे एक रेड लाइन होती है, रेड लाइन पे मुझसे आगे एक साहब खड़े थे, उनसे पीछे मैं था।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उस रेड लाइन से आगे आप नहीं जा सकते, ठीक है, अनटिल अनलेस कि वो इमिग्रेशन ऑफिसर आपको बुलाए।
हम्म हम्म, अच्छा।
और हुआ वही, बड़े तमीज़ से, बड़े अच्छे तरीके से वो वहाँ खड़े हुए थे।
हाँ। अच्छा।
इमिग्रेशन ऑफिसर ने उनको बुलाया, आ, उसके बाद वो गए, स्टैम्प स्टैम्प लगी और फिर जहाज़ की तरफ रवाना।
सही। हाँ हाँ।
आ, मुझे याद इसलिए रहे कि जिस तरह का उन्होंने लिबास ज़ेर तन किया हुआ था वो काफ़ी शौक़ व चंचल किस्म का कलर थे, तो इसलिए वो मुझे याद रहे।
हाँ हाँ। अच्छा। अच्छा।
और इत्तेफाक था कि जब हम कराची एयरपोर्ट पे उतरे हैं और वो साहब मुझसे आगे थे और मैंने देखा कि लोगों ने चलना नहीं दौड़ना शुरू किया और उनमें वो साहब भी थे।
हाँ हाँ।
तो मैंने बाकायदा यकीन कीजिएगा उनका हाथ पकड़ा और उनसे पूछा कि भाई खैरियत है, आप भाग क्यों रहे हैं?
हाँ। हाँ हाँ।
कहने इमिग्रेशन लाइन में लगना है।
अच्छा।
तो आप ये अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितना फ़र्क है।
कितना फ़र्क है, कितना डिफरेंस है।
हम दूसरे मुल्क में तो इन चीज़ों को फॉलो कर रहे होते हैं क्योंकि वहाँ पे हमें डर होता है।
हाँ, फॉलो कर रहे होते हैं।
आप अपने मुल्क में क्यों नहीं फॉलो कर रहे?
अपने मुल्क में क्यों नहीं फॉलो करते हैं?
ये आपका अपना मुल्क है, आपका अपना घर है।
और इसे हम ही बेहतर बता बना सकते हैं और कोई बेहतर नहीं बनाएगा।
बिल्कुल। कभी ऐसा नहीं होता कि आप अपने घर में अगर आपको कोई कचरा फेंकना हो तो आप ज़मीन पे फेंक दीजिए,
लेकिन होता है <laughs> लोग रोड रोड पर फेंक रहे होते हैं।
लेकिन यहाँ पे रोड पे फेंक रहे होते हैं। तो मैं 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 इन चीज़ों से बहुत इख्तिलाफ़ करता हूँ।
बिल्कुल। जहाँ लिखा होता है कचरा फेंकना मना है, वहीं आपको नजर आएगा।
आप यकीन जानिए, आज आप एक बोर्ड लगा दीजिए कि जिसने यहाँ कचरा फेंका तीस हज़ार रुपये फ़ाइन है, कल से कचरा नहीं मिलेगा आपको, ठीक है ना।
हाँ। <laughs> नहीं मिलेगा।
तो ऐसी नौबत क्यों आए कि हमें वो फ़ाइन और उनसे डराया जाए? हम एक तहज़ीब याफ्ता कौम है, मुहज़्ज़ब लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, हमें खुद देखना चाहिए कि हमारा घर है और इसको हमें अच्छा बनाना है।
बिल्कुल बिल्कुल। पता है कि अच्छा बुरा क्या है, बिल्कुल ही है।
अच्छा खैर, हम बात कर रहे थे सऊदी अरब की।
<laughs> हाँ।
तो सऊदी अरब में जो है खाने सस्ते हैं, मशरूब सस्ते हैं।
ऑटोमेटिशन जी।
वहाँ पे अगर आप शॉपिंग करते हैं तो वो चीज़ भी सस्ती है। वहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी आपके लिए ये है कि मिसाल के तौर पे अगर आप पाँच साल सऊदी अरब में रहते हैं, गोल्ड भी सस्ता है।
अच्छा। मैंने सुना है गोल्ड भी वहाँ पे सस्ता है, ये एज कंपैरेटिवली अदर कंट्रीज। हाँ।
जी हाँ, अब तो मेरे ख्याल में जो नाज़रीन हमारे सुन रहे होंगे, ख़ासतौर से ख़वातीन, वो जाना चाहेंगी सऊदी अरब क्योंकि वो बड़ी शौकीन होती हैं गोल्ड की।
हाँ। <laughs> बिल्कुल, क्योंकि मुझे ये चीज़ इसलिए याद है कि मेरे पेरेंट्स जब गए थे उमरा करने, तो वहाँ से गोल्ड वगैरह मेरी अम्मा जो है वो लाई थी, तो उन, उन, उनका कहना था कि सस्ता है वहाँ पे और लोग वाकई वहाँ पे शॉपिंग ज़्यादा करते हैं।
हम्म हम्म। एक सस्ता, दूसरी चीज़ लोगों के जहन में ये होता है कि वहाँ पे आपको प्योर गोल्ड मिलेगा।
प्योर गोल्ड मिलेगा।
That is most important thing जो हमारे जहनों में।
बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ तो आप अल्लाह माफ़ करें कि कुछ भी।
जी हाँ। अच्छा, एक एक बात और आपको बता दूं कि जब हम सऊदी अरब के बारे में बात कर रहे हैं और वो नाज़रीन जो हमें सुन रहे हैं और जो सऊदी अरब जाना चाहते हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिन पे ममानत है वहाँ पे और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो अलाउड हैं, ठीक है।
हम्म हम्म। अच्छा। क्या चीज़ें हैं वो?
अब मैं आपको ये बताता चलूँ कि और मुल्कों की तरह पाकिस्तान में भी ये चीज़ है कि मंशियात अलाउड नहीं है।
अच्छा।
जी, और इस पे सज़ाए मौत है।
सज़ाए मौत है।
जी, और ये वैसे भी मंशियात से दूर रहना चाहिए।
अच्छा।
ये एक वबाल जान है, एक बुरी चीज़ है।
आपकी सेहत के लिए ऑब्वियसली सी बात है, अच्छी नहीं है, बिल्कुल।
सेहत के लिए हर तरह से आपकी नस्ल, आपकी कौम सब बर्बाद उससे होती है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो वहाँ पे इसके लिए बहुत सख्त सज़ाएँ।
अच्छा।
उसके अलावा वहाँ पे
इवन सिगरेट पीना नॉर्मली ये चीज़ें भी?
अच्छा, सिगरेट का मैं आपको बताऊं कि पहले ये था कि आप सिगरेट पी लेते थे हर जगह, लेकिन अब डेजिग्नेटेड एरियाज़ हैं, जैसे दूसरी सऊदी अरब में, जी हाँ, जैसे आप मॉल में नहीं पी सकते, आप ऑफिस में नहीं पी सकते, ऑफिस से बाहर।
हाँ हाँ। ये सऊद सऊदी अरब में भी यही है? अच्छा। ओके। ओके।
अच्छा, इसको करने की भी एक वजह है, मैं आपको बताऊं। मिसाल के तौर पे अगर आप का ऑफिस है बीस फ्लोर पे या पच्चीस फ्लोर पे और आपको सिगरेट पीने की हाजत हो रही है, तो आप एक सिगरेट पीने नीचे आ जाएंगी, ठीक है।
हम्म हम्म।
उसके बाद फिर आप सोचेंगी कि हर दफ़ा पच्चीसवें फ्लोर से नीचे आना आसान काम नहीं है, मुश्किल है।
हम्म हम्म हम्म, आसान काम नहीं है, जाहिर सी बात है।
चाहे एडवांस लिफ्ट्स हैं वहाँ पे, लेकिन फिर भी आसान काम नहीं है, आपका वक्त भी ज़ाया होता है।
हाँ, डिस्टरबेंस भी क्रिएट होती है आपके लिए भी।
बिल्कुल। तो उसमें फिर बंदा कोशिश करता है कि कम से कम हो जाए, तो फिर एक पी ली या दो हो गई ऑफिस आवर्स में या तीन, कमी आ जाती है।
अच्छा। चलें, इसमें भी कमी आ जाती है फिर कि आपको रूल तो तोड़ना नहीं है।
बिल्कुल जी हाँ। और एक अच्छी चीज़ और सऊदी अरब में ये हुई है कि वहाँ पे अभी हम जैसे बात कर रहे हैं सिगरेट नोशी की, तंबाकू नोशी तो बिल्कुल गलत है, लेकिन वहाँ पे उन्होंने उसको कम करने के लिए उसकी कीमत में इजाफ़ा किया है और ये बड़ी अच्छी बात है।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म।
जहाँ पे कोई एक वो कर रहा था, ले रहा था पैकेट, तो वो वहाँ पे कम होके आधा हो जाएगा या कम से कम हो जाएगा।
ओके। अच्छा। अच्छा इमरान साहब, ब्रेक का वक्त हो चुका है, तो इंशाल्लाह हम ब्रेक के बाद यहीं से कंटिन्यू करते हैं। जी नाजरीन, ब्रेक का वक्त हुआ जाता है, मिलते हैं आपसे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।